हाँ तो बच्चों ये जो है ये इसको आप ये एलोवेरा का प्लांट है जो है वो। ये प्लांट जो होता है एलोवेरा का होता है और ये जो हाथ लगा हुआ है इसको ऑफसेट या पप्स कहते हैं जो है वो। माने ये ये चीज़ पॉइंट जो होता है इसका स्टेम हो गया और इसका रूट हो गया और इसका जो होता है लीफ होती जो है वो। तो ये प्लांट जो होता है जैसा बताया था कि इसका बोटेनिकल नेम होता है एलो बारबेंटेसिस मिलर होता है जो है वो। और इसकी फैमिली जो होती है लिलिएसी होती है। अब आती है कि इसमें जो होता है कि आपने पूछा था कि रिप्रोडक्शन कैसा, इसमें रिप्रोडक्शन कैसा होता है। तो रिप्रोडक्शन जो होता है इसमें दो प्रकार, जनन दो प्रकार का होता है। एक तो लैंगिक जनन होता है और दूसरा अलैंगिक जनन होता है। तो अलैंगिक जनन को इंग्लिश में कहते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं और लैंगिक जनन को इंग्लिश में क्या कहते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं। तो लैंगिक जनन के लिए क्या होता है, इसमें लंबा सा फ्लावर निकलता है, पहले पुष्पक्रम निकलता है और पुष्पक्रम से क्या होता है, उसी से बीज बन जाते हैं जो है वो। और बीज को जब ग्रो करते हैं तो उससे न्यू प्लांट बन जाता है वो। और अब आती है कि इससे जो अलैंगिक जनन होता है, अलैंगिक जनन जो होता है वह इसमें देखिए जैसे ये वाला है ये, तो एक को हम इसको ऑफसेट या पप्स कहते हैं। माने ये जो पोर्शन होता है इसको ऑफसेट या पप्स कहते हैं वो। तो करते क्या है कि अब आपको न्यू प्लांट लगाना होता है तो हम क्या काम करते हैं कि ये मदर प्लांट से ही इसके बगल से ही न्यू प्लांट ग्रो कर जाता है अलैंगिक जनन में, और जिसे कि ऑफसेट या उसे हम क्या कहते हैं, पप्स कहते हैं वो। तो ऑफसेट या पप्स को लगाने के लिए आप क्या करेंगे कि चूँकि आप गमले में तैयार करना है तो देखिए हमारे पास जो है वो ये बहुत सारे जो है एक गमला है, ये एक गमला हो गया जो है ये। अब गमला आप चाहे प्लास्टिक ले लीजिए चाहे जो है वो अच्छा पड़ता है कि गमला जो है इसको जो है वो सीमेंटेड लिया जाए जो है वो। और गमले के नीचे देखेंगे यहाँ पर नीचे छिद्र होता है वो, हमने यहाँ मिट्टी भर लिया, इसमें मिट्टी डाल दिया है। अब मिट्टी के साथ साथ आप थोड़ा सा जो है इसमें और मिट्टी हम डाल देते हैं। मिट्टी देखिए हमने इसको और डाल दिया जो है वो, और मिट्टी डाल दिया। इसके बाद क्या होता है कि इसमें थोड़ा सा, चूँकि इसको पथरीली ज़मीन चाहिए, माने कि यह प्लांट जो होता है जीरोफिटिक प्लांट्स होता है जो है वो। तो करते क्या है कि अब एक एक पप, चूँकि इसमें एक पप निकाल दीजिए, एक पप निकाल लिया और एक पप को ला करके क्या करते हैं, इसमें से निकाल करके यहाँ से इसको करके इसको यहाँ लगा देते हैं वो। इस तरह से इसको यहाँ क्या करेंगे, इसको लगा देंगे जो है वो। इसको बहुत अधिक पानी की नहीं आवश्यकता होती है, क्योंकि इसकी पत्तियाँ जो होती हैं मांसल होती हैं, यहाँ कांटे लगे होते हैं। इसकी पत्तियाँ जो होती क्या होती हैं वो मांसल होती हैं और यहाँ कांटे लगे होते हैं जो है वो। अब कांटे जो होता है प्लांट के प्रोटेक्शन में सहायक होते जो है वो।
तो अब जैसा कि बताया हमने कि ये जो पोर्शन होता है, इसका बड्स या इसको पप्स, इसको हम मदर प्लांट्स निकला, इसको ऑफसेट या इसको हम पप्स कहते हैं जो है वो। अब पप्स लगाने के लिए जो होता है, अगर थोड़ा बलुई ज़मीन हो तो बड़ा अच्छा होता है वो, क्योंकि दोमट मिट्टी के लिए उतना बढ़िया प्लांट जो होता है ये नहीं ग्रो करता है ये। हालाँकि ग्रो करेगा लेकिन तो बढ़िया नहीं ग्रो करता है वो, इसलिए थोड़ा सा बलुई मिट्टी चाहिए जो है वो। तो हमने क्या किया, मिट्टी यहाँ डाल दिया और मिट्टी डालने के बाद जैसा हम करते हैं कि इसको जो केयर करते हैं, गमले में जो होता है इसको लगा देते हैं जो है वो। अब गमले से लगाने के बाद जो होता है, ये चूँकि पेरेनियल प्लांट माने बहुवर्षीय पौधा होता है और इसकी जो लाइफ साइकिल होती है वो बारह माने बारह वर्ष तक इसका जो होता है लाइफ स्पान होता है। और यह एक श्रबी प्लांट होता है, श्रबी प्लांट होता है या इसको एर्बोसेंट प्लांट बोलते हैं, माने झाड़ी प्लांट होता है वो। अब क्या करते हैं कि इस प्लांट को चूँकि इसकी लाइफ साइकिल जो होती है बारह वर्ष की होती है वो, और बड़ा इंपॉर्टेंट प्लांट है। जैसा कि बताया था हमने कि यह जो होता है एंटीऑक्सीडेंट, एंटी फंगल और एंटीवायरल ये प्लांट होता है जो है वो। और यह मुहासों, कील मुहासों को दूर करता है। और इसके अलावा जो होता है ये, ये मतलब कील मुहासे से दूर कर सकते हैं। और इसमें अगर आप पत्ती से न्यू प्लांट बनाना चाहेंगे तो थोड़ी प्रॉब्लम होती है। हालांकि टिश्यू कल्चर से इस पत्ती द्वारा जो होता है न्यू प्लांट को जो होता है बच्चों बनाया जा सकता है। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है ये। आपने पूछा था कि how to grow, माने किस प्रकार से इसको हम न्यू प्लांट तैयार करें, तो न्यू प्लांट का वीडियो आपके सामने प्रस्तुत है वो। बच्चों धन्यवाद, लाइक करना भूलिएगा, धन्यवाद।